हलो दोस्तों मेरा नाम है आशीश स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube चैनल अकुस्तिक सलिया तो दोस्तों उम्मीद रहता हूं आप सब लोग की को तो दोस्तों आज ही हमारी वीडियो टीक के को मघा अंदर नान तो बहुत ज्च्रेक कर सकते इसके साथ कोई भी गाना प्ली कर सकते है आपयार और प्यार अपना सब्सक्राइब को अपना आपना प्यार और अपना सप्पोर्ट दोस्तों हमारी चोटे से चनल के साथ ऐसा ही वनाया रखें तो दोस्तों आये वीडियो स्टाट करते हैं तो दोस्तों यह है टीक का स्टीरो रिसीवर आप जैसे दे सकते हैं मॉडल अबर है AG 2700 कंडिशन बहुत ही जादा मिल्ट रहने वाली है दोस्तों 76 के आसपास का मॉडल है और कंडिशन आप देखें इसके अपनी अपनी तोड़े से फंक्शन के बारे में आपको बता देते हैं दोस्तों यह सोर्स है जिसमें आप अपना एम एफम फोनो और और सब्सक्राइब कर सकते हैं या इवन आप अपना फोन और चाहिए कर सकते हैं दोस्तों यह इसका बेस है यह ट्रिबल रहेगा दोस्तों यह इसका वाल्यूम बटन है वाल्यूम के जस्ट वैक साइड में इसका बैलेंस कंट्रोल है दोस्तों यहां पर आते हैं तो यह आपक आता है अगर आपまあ पनोच कर सकतें अगर आपको छों कर सकतें कि और स् गारा दुप कर सकतें अगर अगर आपको यूद कर यह संदिक साथ्य। ये दोस्तो इसका FM का जौगर है आप अपना स्टेशन अपने अपने सेट कर सकते हैं दोस्तो ये इसका पावर रहेगा पावर रुन करेंगे इसका आप का पावर के बादा का नगैका स्क्राइचलेस रहने वाला है बहुत ही मिल्ट कंडिशन का है एक बाइस की बैक साइड भी आपको मैं दिखा देता हूं आप लोग ले तोड़ा सा इजी हो जाए राचीज हो समझना पर दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं यह इसका FM का एंटीना रहने वाला है इसकी पा आपको डारेक्ट नॉर्मल वार्सी वाला ही जैक देखने को मिलेगा में जैपान प्रोड़क्त है मॉडल अमबर है टी एजी 2700 जी हां दोस्तों अंटीशन बहुत ही अमेजिंग रहने वाली है पिल्कुल नीड एन कीन अम्प्रिफायर है इसकी स्पेक्स भी मैं आपको अ बारे में बता दूँ तो दोस्तों ये एक स्टीजर रिसीवर है जिसमें आपको FM और MW देखने को मिलता है पावर आउटपूट की बात करते हैं तो दोस्तों सिफ्टी वाट है टी टोम के पर आप इसके 20 वाट के पर दोस्तों मज जाएगा मैंने इस से अच्छा रिसीव पर नहीं सुनाए 20 वाट के अंदर बहुत अमेजिंग आउटपूट है जो लोग दिली के आसपास रहते हैं वो आके सुन भी सकते हैं दोस्तों तो आपको पता चल जाएगा कि इसके 20 वाट किस लेवल की है तो दोस्तों फ्रीक्वेंसी रिस्पॉंस के अगर हम बात करते ह दोस्तों 70 db mm to 70 db line रहेगा चैनल सपरेशन 50 db mm to 50 db mm line रहेगा दोस्तों आउटपूट के अगर बात करते हैं तो वर्ट 80 mb line रहेगा 30 mb in रहेगा स्पीकर का जो आप लोड इंपिटेंस अगर हम बात करते हैं तो 4 ohms से 16 ohms तक है दोस्तों डेमेंशन की अगर बात करते हैं तो 450 x 315 x 153 mm रहने वाला है वेट इसका दोस्तों 9 kg रहने वाला है और इसका मॉडल में आपको बताई चुगा था यह यह 1976 का मॉडल है दोस्तों जियां दोस्तों बहुत ही पुराना मॉडल है और बहुत ही मिंट कंडिशन का है अचली इस टाइम के जो एम्प्रिफायर होते थे यह बहुत ही पावर्फुल होते थे साउंड क्वालिटी का आज भी इंड़ा कोई मुकाबला नहीं कर सकता है दोस्तों एक बार मैं आपको पावार आउट्पुट भी सुना देता है पर्फॉर्मेंस भी सुना देता है दोस्तों एक बार आप एंजॉएगे तेरे खुश्बों से सारा घर में हके तो दोस्तों मीद रखते हैं यह छोटा सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया अगर दोस्तों अगर इस एंप्लिफार की परफॉर्मेस आप लोगों अच्छी लग यह प्रोड़क्ट अच्छा लागा है तो उस्तों तो हमारे नुपर दिस्क्शन में से ले सकते हैं और दोस्तों इतनी इजली मिलता नहीं है दोस्तों अगर यह प्रोड़क्ट वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपना प्यार और अपना सपोर्ट दोस्तों नेक्स वीडियो भी बहुत ज़र्दी आपको लेकर आएंगे तो दोस्त जाने से पहले रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज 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 हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अपना प्यार और अपना सपोर्ट हैसे ही प्राएंगे तो दोस्तों आज की वीडियो हम यही खतम करते हैं नेक्स वीडियो में आपको बहुत जल्दी ल